आप हैं शिक्षा सुधार रोजगार के यूट्यूब चैनल पर और मैं हूं नीरज। आज की बड़ी खबर आपको चौंकाएगी क्योंकि सात सालों के लंबे इंतजार के बाद अभ्यर्थियों को मिला बड़ा इंसाफ। आप ये समझे कि देर है पर अंधेर नहीं है। कानून ने अपना काम किया और अभ्यर्थियों के चेहरे पर अब खुशी की लहर है। हम बात कर रहे हैं BSSC RESULT 2012-13 की और सुप्रीम कोर्ट से बड़ा फैसला आया है। फैसले की हकीकत हम आपको बताएंगे। आप समझे कि सात सालों के बाद अभ्यर्थियों को बड़ा इंसाफ मिला है। 2012-13 रिजल्ट पुनः प्रकाशित करने की बात सामने आ रही है सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद और अभ्यर्थियों को सात साल के बाद बड़ा इंसाफ मिला। अब बोर्ड को पुनः रिजल्ट का मूल्यांकन करके पुनः रिजल्ट प्रकाशित करना होगा, यह आदेश सुप्रीम कोर्ट का है। ऐसे में आप समझे कि किनके द्वारा ये बड़ा फैसला लिया गया। जस्टिस आर एफ नरीमन की अध्यक्षता वाली पीठ ने बड़ा फैसला दिया है और इस फैसले से अभ्यर्थियों के चेहरे पर खुशी है। क्या है पूरा वाकया, क्या है पूरा मामला, इस वीडियो में हम आपको इससे भी रूबरू कराएंगे। आइए पूरी खबर से हम आपको रूबरू कराते हैं कि क्या था मुद्दा, क्या थी खबर और क्या बड़ा फैसला आया। हम आपको बता दें कि 2012-13 BSSC RESULT में कुछ गड़बड़ियां थी, गलत प्रश्न पूछे गए थे और कुछ ऐसे प्रश्न भी पूछे गए थे जिनके दो दो उत्तर थे। ऐसे में अभ्यर्थियों ने हाई कोर्ट से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक इस केस को आगे बढ़ाया और सुप्रीम कोर्ट से बड़ा फैसला आया गलत प्रश्नों के बदले अंक को लेकर। 2017 बिहार टीईटी अभ्यर्थियों का भी ऐसा ही केस है और शिक्षा सुधार रोजगार द्वारा पटना हाईकोर्ट में बड़ा केस है। आपके स्क्रीन पर केस का स्टेटस भी हम शेयर कर रहे हैं और जल्द ही इस पर भी बड़ी सुनवाई होगी क्योंकि गलत प्रश्नों के बदले अंक मुद्दे पर एक बड़ा जजमेंट शिक्षा सुधार रोजगार को पटना हाईकोर्ट से मिला, पर संज्ञान नहीं लिया गया बीएसईबी बोर्ड के द्वारा। इसके बाद दोबारा जब केस किया गया तो पटना हाईकोर्ट ने बड़ा ऑर्डर दिया जो आपके स्क्रीन पर है कि जिन्होंने गलत प्रश्न सेट किया है उन पर क्या कार्रवाई हुई, बीएसईबी बोर्ड इस पर जवाब दे और अभी तक बीएसईबी बोर्ड की तरफ से इस पर कोई जवाब नहीं दिया गया है। जल्द इस पर भी बड़ा फैसला आने वाला है। ऐसे में गलत प्रश्नों के बदले अंक मुद्दे के अभ्यर्थी जो शिक्षा सुधार रोजगार के साथ जुड़े हैं उनके लिए भी ये बड़ी खबर है। आपके स्क्रीन पर आप खबर देख सकते हैं, 2012 की परीक्षा का फिर मूल्यांकन करे बीएसएससी, ये सुप्रीम कोर्ट का बड़ा आदेश है। खबर क्या है ये भी आप देख लें। सुप्रीम कोर्ट ने विशेषज्ञ समिति की रिपोर्ट को देखते हुए फैसला सुनाया। कुछ सवाल गलत थे, कुछ के एक से अधिक जवाब हो सकते थे और ऐसे में इसको लेकर सात साल लंबा इंतजार अभ्यर्थियों को झेलना पड़ा, पर देर है अंधेर नहीं है। आपके स्क्रीन पर जो पूरी खबर है अब आपको उससे हम विश्लेषित करते हैं। उच्चतम न्यायालय ने बिहार राज्य कर्मचारी चयन आयोग बीएसएससी को निर्देश दिया है कि वह 2012 और 2013 में आयोजित की गई चयन परीक्षाओं का फिर से मूल्यांकन करे और उसका परिणाम प्रकाशित करे। कोर्ट ने आदेश विशेषज्ञ समिति की रिपोर्ट के बाद दिया है, जिसमें समिति ने पाया था कि कुछ सवाल गलत थे और कुछ के एक से ज़्यादा जवाब हो सकते थे। कोर्ट ने कहा कि जो नियुक्तियां हाई कोर्ट की एकल पीठ के आदेश के बाद हो चुकी है उन्हें नहीं छेड़ा जाए। जस्टिस आर एफ नरीमन की अध्यक्षता वाली पीठ ने आदेश देकर आयोग से कहा कि यदि मूल्यांकन के बाद अभ्यर्थियों की संख्या रिक्तियों से ज़्यादा हो जाती है तो उम्मीदवारों को इकतीस बारह दो हज़ार उन्नीस में पैदा होने वाली भविष्य की रिक्तियों में समायोजित किया जाए। क्या था मुद्दा ये भी देख लें। बिहार सरकार ने वर्ग तीन के पदों पर 2010 में एक हज़ार पाँच सौ उनसठ रिक्तियाँ निकाली और अप्रैल 2012 में प्री परीक्षा का नतीजा आया, जिसमें कई उम्मीदवारों ने कोर्ट में चुनौती दी, कहा कि परीक्षा में कुछ सवाल गलत हैं। हाई कोर्ट ने पुनः मूल्यांकन का आदेश दिया और इसमें सत्ताईस हज़ार से ज़्यादा उम्मीदवार सफल हो गए। इस बीच रिक्तियों की संख्या 3200 से ज़्यादा हो गई। 2013 में मुख्य परीक्षा हुई और नतीजे आए। 915 उम्मीदवारों को नियुक्त कर दिया गया। इस बीच मामला खंडपीठ में गया। खंडपीठ ने वरिष्ठता पर भी आदेश दिया। इसके खिलाफ आयोग ने सुप्रीम कोर्ट में अपील की, पर आज जो बड़ा फैसला आया है सात सालों के बाद अभ्यर्थियों के पक्ष में और अभ्यर्थी इससे खुश हैं, क्योंकि देर है अंधेर नहीं, अभ्यर्थियों का कहना है।
ऐसे में 2017 बिहार टीईटी पीड़ित अभ्यर्थी जो गलत प्रश्नों के बदले अंक मुद्दे को लेकर पटना हाईकोर्ट में शिक्षा सुधार रोजगार के बैनर तले पहुंचे हैं, उन अभ्यर्थियों को बता दें कि पहली जीत तो आपको मिल चुकी है, पर बीएसईबी बोर्ड ने संज्ञान नहीं लिया। ऐसे में अब अवमानना का केस चल रहा है और जल्द ही इसमें भी बड़ी सुनवाई होगी और बड़ी जीत मिलेगी, क्योंकि दो बड़े जज अनिल कुमार उपाध्याय और मोहित शाह, दो बड़े जज के जजमेंट के आधार पर हमने गलत प्रश्नों के बदले अंक मांगा था। और आपको बता दें कि दक्षता परीक्षा 2016 में गलत प्रश्नों के बदले अंक दिए गए थे, इसी आधार पर हमने इसकी मांग की थी। और आप देख सकते हैं आपके स्क्रीन पर अनिल कुमार उपाध्याय ने इस संबंध में बीएसईबी बोर्ड से जो सवाल पूछा है, गलत प्रश्न सेट करने वालों पर क्या कार्रवाई हुई बताए बोर्ड। कोरोना प्रकोप को देखते हुए सुनवाई अभी रुकी है, पर जल्द ही इस पर भी बड़ी सुनवाई होगी और बड़ी जीत मिलेगी। आशा है आज की बड़ी खबर आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करें। शिक्षा में सुधार हो, सभी के पास रोजगार हो, इसी नारे के साथ अगले वीडियो में हम आपसे फिर मिलेंगे। धन्यवाद वीडियो देखने के लिए, साथ देने के लिए।